नमस्का, मैं प्रग्या सिंग, शाफ्सकी पूर्मान मुशाला हनोदा से मैं आज अच्छा चट्वी की प्राक्रिस संध्याओं पर एक गतिविदी खराने जा रहे हूँ इस गतिविदी के माध्यम से बच्चों में प्राक्रिस संध्याओं के प्रती समझ उत्पन होती है और इसकी आउधार्ना इस पास होती है जैसे कि आप देख रहें कि हमारे ना प्रवेशिक छटी क्लास में बैयालेज बच्चों का प्रवेश हुआ है इस सफ्र में जो कि हमारे लक्ष आज हमारे पूरा हुआ है बैयालेज बच्चों का लक्ष था वो पूरा हुआ है अच्छा है तो प्राक्रिस संध्या क्या होती कि इसे शाला पूरा आजा। पिर्लिकर मत आपके दिलिए बहुंता है। आजा रेख में तो करते जा। में पाद़ पिर्टार पिर्टार आजा। कितनी बहुत हैं? उन्मी अब इस अभी बच्चों के पास मैंने कुछ कार्ट्स दिये हैं कार्ट्स हैं सभी के पास? कार्ट्स हैं तो फ़लो के कार्ट्स में इसके पास आम है वो यहां पर आएगा? आजाओ आँवाले बच्चे पास मैं आज़र जरो गिन के बताब कितने बच्चों पे पास आम हैं? किनो? 1, 2, 3, 4, 5, 6 अब अधास से गिन के बताब? 1, 2, 3, 4, 5, 6 कितने नाम हैं? चैज ऐसे ही रंगों वाले पार्ट से भी किसी बच्छों पे पास हैं? लाल रंग वाले आओ जाओ चलो बटा गिन के बताओ एर दो ती चार पाच कितने पार्ट हैं? चैज दो ती चार पाच तुम गिन्ती चार पाच हर बच्चा जब गिनना चार लू करता है तो कहां से गिन रहा है? तो जब हम गिन्ती करते हैं तो कहां से चार लू करते हैं गिन्ती को? ए क्योंदे से क्योंनी चार लू करते हैं? क्योंनी चार लू करते हैं? क्योंकि गड़ना के लिए हम जिन संख्याओं का उप्यूप करते हैं वो गिंती कहलाती है कोई भी वर्तु को हमको दैनी जीवर में गिनना करता है बार बार जाना तो गिनने के लिए हम कहां से चालू करते हैं तो जो गड़ना के लिए हम संख्याओं का इस्तिमाल करते हैं को कहलाती है प्राक्रिप संथा क्या है प्राक्रिप संथा क्या होगी है जिस संथा को बच्चो को बच्चों को गिंती की समझ करवा सकते हैं और बच्चों में ये समझ होती है, वो गरना रहनी कीवर में करते आते हैं, बच्चमन से वो गिंती के बारे में जानते हैं, और हर बच्चा गिंती कहां से स्कार्ट किलता है, एक से, आपको कोई बसको गिंने बोला जाता है, आप कहां से गिंते हो, एक से, अब इसनी में थो बच्चों की समझ संख्या के प्रती है